वास्प गाईज वांस अगें बलकम बैक टो आई यूडूब चैनल आप सब का बहुत को स्वागत है एक बार फेसे हमारे यूडूब चानल पर बात करने वालों इंडिया गवाटालन सीजन 9 के 19 फेबुररी के एपिसोड के बारे में गाईज द्रमेंद्र स्पेशल गाईज और बॉलेबर लजेंडरे अक्टर द्रमेंद्र जो हैं इंडिया गवाटालन सीजन 9 के मंच पे नजर आए गाईज और उनका शानदार स्वागत जो है किया जाता है शानदार उनकी एंट्री होती है मैं जट यमला पगला दिवाना के चाईजर सौंग की उपर गाईज और बहुत ही अमेजिंग एक्टर हैं एक से बढ़कर एक इन्होंने मूवी दी हैं गाईज और बादशा जो है पैर शू के इनका स्वागत करते हैं और धरमेंद्र बताते हैं अपने बारे में कि वो पहले भी इंडिया का टालेंट सीजन 3 में आये थे और उसके बाद वो आज अवर करते हैं शो का शानदर रुडै फर्स्ट कंटेस्टिटों गाईज बैट सालसा 2.0 की शानदर परफ्वार्मेस से शो का अगाज होता है अगाज जिस गाने पर इन्होंने डांस करा बोथ धरमेंद्र जी की हानेक मूवी का गारा मैं जट यमला बगला दिवानट इस और बहुत ही शानदर इनकी परफॉर्मस थी गाईज लेकिन इस बार इनकी परफॉर्मस के अंदर सालसा की सासत पंजाबी दड़का भी लगता हुआ नजर आया थोड़े से बालिड मूब्स के इनने करें तो बैलसिंग भी इनकी अक्ट में देखी लेकिन गाईज हर बार की तरह बैट सालसा की परफॉर्मस सब को ड्रा देने वाली और हैरान कर देने वाली थी गाईज आप देख सकते हैं शिलबा कैडी कुंद्रा को ड़ते हुए गाईज अगर आपने ये परफॉर्मस मेस करें तो इसे आप सोने लेब आप पे जाकर देख सकते हो गाईज और ब परफॉर्मस को कहते हैं गाई इस टेंटिंग ऑविशन सब जज्मेट पैनल की दर्व से मिलते हैं तो किरन खेर भी बहुत खुश नजर आती है उनकी शांदार परफॉर्मस देगा इस उसके बाद जो बाच्छा है वो भी बहुत अच्छे अच्छा कमेंट्स उनकी इस हैं गाईज उसके बाद अर्जुन विजलानी बुलाते हैं अगले परफॉर्मर को गाईज नेक्स्ट परफॉर्मर है डेमलुशन क्रिव गाईज उनका बहुत अच्रंगी अंदास के अंदर सवागत किया जाता है सवागत किया और उनकी एंट्री जो है बड़े ने सब्सकर आते हैं गाईज उसके बाद शुरू होती है परफॉर्मस डेमलुशन क्रिव की गाईज शांदार परफॉर्मस होते है जरमेंदर जी कि अकानिक सांग रफ्ता रफ्ता आंख मेरी लड़ी है कि ओवर गाईज और बहुत ही इनकी अच्छी परफॉर्मस को बहुत ही हैरान कर देने वाले होते हैं जो इस बार भी हमें देखने को मिलेगा इस और बहुत ही शांदार परफॉर्मस जो है डैमिलिशन क्रिव की इस बार भी रहीगा इस आपका फेबरेट क्रिव कौन सा है आपका फेबरेट कंटेस्टर कौन है टॉप फटीन में से जो आ को मिल देखने हैं और बाट शाके भी मूँच खुला खुला रहा है उनकी शांदाः परफरमेस को देखे गाईस तो Best wishes to demolition 원 के वो और एक से बढ़कर रेके परफरमेस हर हबते हमें देखने को मिलती है को इस दिन परफॉरमस को द्रमेंदर की तरफ से भी मिलते हैं और अगर आपने इनकी परफॉरमस को मिस कराया तो इसे आप सोने लेबाब पे जाकर देख सकते हो और अगर मेरे चैनल पर नहीं है तो चैनल को किसी सब्सक्राइब अगर मैं आपसे मिलू तो आपसे एक मुक्ता खाके जुरूरा और इनकी इस इच्छा को पूरा करते हैं द्रमेंदर स्टेज पे आकर गईज और वो उनको एक मुक्ता भी मारते हैं पूरा जो इंडिया को टैलन का मंच है मैं जट यमला पगला दिवाना से घूमज उड़ता गाईज उसके बाद बादशा भी उनके साथ कामेडी करते हुए नजर आते हैं नेक्स्ट परफॉर्मर को बलाया जाता है अर्जुन बिजलानी की दरफ से और नेक्स्ट परफॉर्मर का नाम है नितिश भारती गाईज नितिश भारती सेंड आर्टिस्ट हैं और बहुत य अपने इस एक्ट में तो गाईज उनकी बहुत ही शानदार परफॉर्मेस एक सेंड आर्टिस ने किस तरह से ट्रिब्यूट दिया ध्रमेंदर जी को अगर आपने यी परफॉर्मेस मिस्स करिये तो बहुत बड़ी आपकी मिसिंग है ये गाईज और अपने इस परफॉर्मेस को देखते रहे तो दूसी तरPR भावुक होते हुए नजर आए ध्रमेंदर का इस और उनकी इस परफॉर्मेस मां के साथ ध्रमेंदर का जो इड्रीषन दब प्रेजार प्रवजय किया गया और उसके बाद जो ध्रमेंदर ने बहुत अच्छे-चे कामेंट उनकी इस पेरेंस को याद करती हुए नजर आई और उनको जो है चुप कराते हुए नजर आए बादशा दो बहुत ही अच्छा यह एपिसोड इस हपते का हमें देखनेयों को मिला और एक से बढ़कर एक परफॉर्मेंस हमें देखनेयों मिली इतना ही नहीं अध्रमेंदर ने गोल्ड परफॉर्मर को बुलाते हैं अरजन बिसलानी गाईज लेकिन वो शिल्पा शैटी के साथ थोड़ा सा एंटेंटमेंट का पैकेज बढ़ाते हुए नजर आते हैं और बुलाते हैं अगली परफॉर्मेंस को नेक्स परफॉर्मेंस है और बहुत ही अमेजिंग इनकी वो था शंक्रा री शंक्रा सौंग और बहुत ही अच्छी इनके परफॉर्मेंस बहुत अच्छे इनके पावर मूब्स और बहुत अच्छे इनका बैलेंस एक था और जिसे देखे सभी हैरान होते हुए नजर आए गाईज अगर आप मेरे चैनल पे नहीं है तो इस चैनल क हमें देखने को मिल रहे हैं और इनी अमेजिंग परफॉर्मेंस में है वर्काट बैरियर के परफॉर्मेंस और किरन खेर को आप देख सकते हो ड़ते हुए और इस बार पर लो उनका पूरा फेस के उपर तो शिल्पा शेटे भी बहुत अच्छे अच्छे कामेंस देती है वर्काट बैरियर के इस परफॉर्मेंस को गाईज बाजशा की खौमडी नौन स्टॉप चलती रहते तो ध्रमिंदर ने बहुत एप्रिशेट किया उनकी इस परफॉर्मेंस को उन्होंने कहा कि एरादे आपके बहुत मजबूत हैं और मेरी दुआएं आपके साथ हैं कि आ गाज़र आएगा जो बहुत अच्छा सब को लगा और केरन केर में आपने इस मुवमेंट को बहुत ज़्यादा एंजॉय किया गाईज अगर आपने इस मुवमेंट को मिस्स किया तो देखिए सोनी लेब आप पे इंडेको टैलेंट सीजन 9 का ये बला एपिसोड उसके बा इनकी परफॉर्मेंस को मिला था गाईज और लता जी की ही तरह ये गाती है गाईज तो इन्होंने जिस सौंग को इस बार आटेम्ट करा बो था सवल जाओ चमन वालो ये आए दिन बहार के हवाओं ने जो छेड़े हैं और अपर मिल गया है कोई मतलब कि बहुत ही अमेजि अब आज को बहुत जादा एप्रिशेट किया और बहुत ही अच्छी परफॉर्मेंस जो है इस बार भी इशिता विश्व कर्मा की जो है सब को लगी गया है इस अपने पिता को इन्होंने आटिशन राट में डेडिकेट करी थी परफॉर्मेंस और ये परफॉर्मेंस और ट्रिव्यूट देया है ध्रमेंदर जी को तो बहुत ही अच्छी इनकी परफॉर्मेंस ती उसके बाद बहुत अच्छे अच्छे कमेंस इनकी इस परफॉर्मेंस को मिलते हैं हवाओने जो छेड़े हैं सौंग जो इनकी परफॉर्मेंस को मिलते हैं तो उसके बाद मनोज उनसे एक सवाल पूछते हैं कि आपने आज पैर के अंदर कुछ भी नहीं पहना हुआ तो इस पे इश्टा बताते हैं कि आपने ही मुझे कहा कि लता जी जब भी कोई परफॉर्मस करती थी तो वो पैर में कुछ नहीं पहनती तो मैं भी उस बात को जो है फॉलो कर रही हूँ गाई तो बहुत ही अच्छी ये बात है और उसके बाद धर्मेंदर ने अपनी तरफ से उसको कुछ गिफ्ट जो है दिया गाई जिसे पाके वो बहुत ज़्यादा खुश होगी दिरमेंदर जी ने खुद जो है लिखा था जो कुछ शायरी लिखी थी कुछ बातें लिखी थी जो उन्हें दी गाई जो उसके बाद किरिन खेर जी के कहने पर लता जी का एक और गाना मतलब कि आपकी नजरों ने समझा प जो घंबाइ लॉकल का गलोवल टैलेंड जी फटनी बैंड और इस बार रेड़ कलर के चश्मे पहने हूं है सब ने और धरमेंदर जी थी रेड़ कलर के नज़र आयर तो शिलपा जहलों धी पीछे नहीं है ती मतलब कि सारी टीम ने रेड कलर के चश्मे पहने और जोसके सॉंग इस बार जो अटेम्ट करते हैं गुलाबी यहां के जो तेरी दे की शराबी यह दिल हो गया गाईज और बहुत ही अमेजिंग परफॉरमस इस बार भी हमें देखने को मिल रही इफ़नी बैंड की तरह उसे गाईज तो वेस्ट विशिस की बो टाउफ 14 में हो और हम खुश नसीव हैं कि हमें उनकी परफॉरमस हर हफते देखने को मिल रहे गाईज जो भी आपका फेवरेट कांटेस्टर है उसे आप बोट कर सकते हो अपनी जो सोनी लिबाप है उसे आप अपडेट कीजिए जा डाउनलोड कीजि तो जो रुपेश के पापा है वो ध्रमेंदर के बहुत बड़े फैन है उन्हें के क्रियू का मेंबर है रुपेश तो बहुत शायरी जो है ध्रमेंदर के लिए बोलते हैं जो की बहुत अच्छी थी ध्रमेंदर जी को बहुत अच्छा जो है लगा गागा तो बेस्ट इस अगार। करेंड का, बहुत हैंligen तरीके से इन्होंने इस चीज़ को अटेम्ट कर और भाकरी परफॉरमेंसच एपिसोड की ये घार राइशief इस तो बहुत हैंने इसे इपिसोड हुआ नाइंट प्रेंदरा स्पेशल ये इपिसोड था और बहुत शानदार आकरी परफॉर्मेंस सूफी निजामी की रही गाईज फर्स परफॉर्मेंस बैड साल सा डेमलुशन के रो नीतिश भारती वर्काउट वैरेर इसचीता विश्व कर्मा एफ एनी बैंड और लास्ट परफॉर्मेंस सूफी निजामी ब्रदर्स की तो बहुत अच्छे अच्छे कमेंट जो है शिल्पाशाटी कुंदरा या केरन केर मैम और मनोसर ने दिये तो गाईज देखना न भूले एंड आको टैलेंट का कल का एपिसोड बहुत मजा आने वाले गाईज चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए लव यू और गाई